हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूँ आरातना और हाजिर हूँ एक नया वीडियो लेके जो है इस नया प्लांट के बारे में आज कल इंडोर प्लांट्स का काफी चलन है लोग अपने ऑफिस और घरों में इंडोर प्लांट्स लगाना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं इससे घर की सुंधर्ता तो बढ़ ही जाती है और साथ में पॉजटिव एनर्जी भी आने लगती है प्वास्त के हिसाब से भी पेड़ पॉदों को घर में लगाना बहुत अच्छा माना जाता है स्नेक प्लांट के लिए कहा जाता है कि अगर इसको हम इस्ट और साथ के कॉर्णर पर लगाते हैं तो ये बहुत ही सुखल देने वाला होता है स्नेक प्लांट को घर में लगाने का एक सांस्ट्पिक रीजन भी दिया गया है कि ये घर की असुध धावा को प्यूरिफाई कर देता है इसलिए स्नेक प्लांट काफी चलन में हैं इसकी काफी सारी वेराइटी मार्केट में अवेलबल हैं मेरे पास सिर्फ चार-पांच ही वेराइटी अवेलबल है इस समय जिसका मैंने अपने वीडियो में जो मेंसन कर रखा है ये लो मेंटिनेंस पौधा है और ये देखने में भी बहुत खूब सूरत लगता है अगर इसको हम किसी सेरैमिक पौट में लगा के घर में रख देते हैं तो बहुत ही अच्छा लूप आता है लोग मानेताओं के आधार पर कहा जाता है कि स्नेक प्लांट अगर हम अपने बेडरूम में रखते हैं तो मांसीक तनाव दूर होता है अगर स्टडी रूम में रखते हैं तो पढ़ने वाले बच्चे अच्छे से पढ़ाई में कंसंट्रेट करने लगते हैं और अगर हम अपने वर्किंग प्लेस अफिस में अपना इसनेक प्लांट रखते हैं तो ये पॉजटिव एनर्जी को बढ़ा देता है जिससे काम में भी मन लगने लगता है ये सब बाते मैं नहीं कह रही हूँ ये हमारे धार्मिक माननेताओं के अनसार और वास्तु के अनसार जो है वो मैं बता रही हूँ वास्तु के हिसाब से स्नेक प्लांट को लगाते समय एक बात का जरूर ध्यान रखें कि यहां इस्ट और साउथ के कॉर्नर पे लगाएं और बहुत सारे अन्य पौधों के साथ में ना लगाएं जहां भी लगाएं सिर्फ स्नेक प्लांट लगाएं अगर अन्य पॉधों के साथ इसको लगाते हैं तो नकारात्मक उर्जा का संचार भी हो सकता है According to science जो हवा में प्रदूसक होते हैं जैसे CO2, Benzen, Pharmaladehyde, Gylene जैसे जो Cancer पैदा करने वाले प्रदूसक तत होते हैं ये snack plant जो हवा से उसे सोख लेता है और हमारे घर की हवा को एकदम सुध कर देता है, प्यूरिफाई कर देता है तो friends of snack plant अपने घर में indoor या outdoor कहीं भी लगा सकते हैं ये low maintenance plant है और आसानी से मिल जाने वाला plant है तो जरूर लगाएं इसको घर में और अपने घर की हवा को सुध करें And friends, please subscribe my channel and thanks for watching